आज हम ऐसा चर्चित मंदिर माँ बनैलिया मंदिर के बारे में संपूर्ण इतिहास बताने जा रहे हैं। ध्यान से सुने और माँ का आशीर्वाद प्राप्त करें। भारत नेपाल सीमा के करीब बसे नौतनवा कस्बे में बनैलिया माता मंदिर भारत ही नहीं नेपाल के श्रद्धालुओं के आस्था का केंद्र है। नवरात्र में यहाँ श्रद्धालुओं की ज्यादा भीड़ लगती है। विदेश से नेपाल पर्यटन के लिए जाने वाले पर्यटक भी इस मंदिर पर रुकते हैं। मंदिर परिसर में हमेशा में श्रद्धालुओं की भीड़ लगी रहती है। मन की मुराद पूरी होने पर श्रद्धालु यहाँ हाथी बनवाते हैं। हाथी का इस मंदिर विशेष रूप में देखने को मिलता है। हाथी माँ का पुत्र समान माना जाता है और माँ को अपने पुत्र से कितना प्यार होता है ये सब आप लोगों भी पता है। इसलिए मन की मनोकामनाएं पूरी होने पर हाथी चढ़ाया जाता है। जहां आज मंदिर है वहां पहले जंगल था। यह थारू समाज की जमीन थी। घने जंगल को काटकर किसान केदारनाथ मिश्र खेती करते थे। एक दिन काम करते वह दिन में सो गए। उस समय उन्होंने स्वप्न देखा, एक देवी ने कहा कि जहां खेती करते हो वहां मैं निवास करती हूँ। उस स्थान पर मंदिर बनवाओ और मैं सबका कल्याण करूंगी। नींद खुलने के बाद घर गए। उन्होंने इस बात को ध्यान नहीं दिया और सपने को रूप में ले लिया और मतलब नहीं किया। वहां रात में फिर सोए हुए थे। उन्होंने पुनः स्वप्न देखा। मां ने फिर समझाया कि यह बात सपना नहीं है, तुम इस बात को समझो और जगत कल्याण के लिए इस पुण्य काम से पीछे मत हटो। तब तक नींद खुल गया। वह इस बात को समझ गए और सुबह जागकर परिजनों व गांव के लोगों को पूरी कहानी बताई। वर्ष 1888 उस स्थान पर एक छोटा सा मंदिर बनाया गया। जंगल होने के कारण उसका नाम वनदेवी दुर्गा मंदिर के नाम से जाना जाता था। धीरे धीरे उसका नाम बनलिया के नाम से प्रसिद्ध हुआ। वर्ष 1938 में पुजारी रामप्यारे दास आए और 1946 तक पुजारी रहे। दूसरे पुजारी रामप्रीत दास 1946 से उन्नीस सौ उनसठ तक रहे। तीसरे पुजारी कमलनाथ उन्नीस सौ उनसठ से 1973 तक रहे। चौथे पुजारी महात्म यादव 1973 से उन्नीस सौ छियानवे तक रहे। उसके बाद पुजारी काशी दास उन्नीस सौ छियानवे में आए और नौ वर्ष तक रहे। इन्हीं के देखरेख में पुराने मंदिर के जगह नए मंदिर व नई प्रतिमा का निर्माण हुआ। फिलहाल पुजारी yamlal लमसाल और जितेंद्र पांडेय जी है। मां के चरणों में सेवा में समर्पित हैं। पुजारी पंडित आचार्य yamlal लमसाल जी ने बताया कि अज्ञातवास के दौरान पांडव नेपाल के राजा विराट के वहां जाते समय यहां रात्रि विश्राम किए थे। इतिहास में इन तथ्यों का वर्णन आता है। ऐतिहासिक दृष्टिकोण से मंदिर का विशेष महत्व है, इसलिए आप लोग भी इस मंदिर को देखने के लिए और दर्शन करके आशीर्वाद प्राप्त करने लिए जरूर आए। ऐसे ऐसे वीडियो देखने के लिए इस लवली yamlal चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में लाइक, कमेंट और शेयर करने को न भूलें। जय माता दी।